नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
राष्ट्रीय आरोग्य निधि योजना से मिलेंगे पंद्रह लाख। केंद्र की राष्ट्रीय आरोग्य निधि योजना तथा स्वास्थ्य मंत्री विवेकाधीन अनुदान योजना एक जून से बदले पैटर्न में लागू होगी। बता दें, अब राष्ट्रीय आरोग्य निधि योजना का लाभ आर्थिक सामाजिक सर्वे की सूची में शामिल उन सभी परिवारों को मिलेगा जिन्हें आयुष्मान भारत, मनरेगा तथा खाद्य सुरक्षा का लाभ मिलता है। बता दें, झारखंड में ऐसे 25 लाख परिवार हैं जो इस सूची में शामिल हैं। इससे अब अधिक गरीब परिवार को गंभीर असाध्य बीमारी की स्थिति में दो से पंद्रह लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज देश भर के सूचीबद्ध बड़े सरकारी अस्पतालों में हो सकेगा। बता दें, पहले इस योजना का लाभ बीपीएल परिवारों को स्थानीय प्राधिकार द्वारा निर्गत आय प्रमाण पत्र के आधार पर दिया जाता था। टाटा स्टील सीएम हेमंत को सौंपेगी पाँच हजार ऑक्सीजन सिलेंडर। झारखंड में कोरोना की जंग जीतने को लेकर कई कवायद की जा रही है। बता दें, राज्य सरकार के साथ साथ कंपनियों का भी सहयोग मिल रहा है, आम लोग भी इसमें सहयोग दे रहे हैं। बता दें, झारखंड की सीएम हेमंत सोरेन सरकार ने विभिन्न कंपनियों से भी सहयोग का आग्रह किया है। इसी दिशा में टाटा स्टील द्वारा सीएसआर के तहत तीन हजार ऑक्सीजन सिलेंडर यूएई से आयात किए गए हैं। बता दें, जल्द ही दो हजार और ऑक्सीजन सिलेंडर आयात किए जाएंगे। जरूरतमंदों के उपयोग को लेकर सरकार विभिन्न अस्पतालों में इन्हें सौंपेगी। पैंतालीस प्लस लोगों का ऑन स्पॉट वैक्सीनेशन के लिए विशेष चलंत टीकाकरण अभियान। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने शुक्रवार को रांची में हरी झंडी दिखाकर विशेष चलन टीकाकरण अभियान की शुरुआत की है। बता दें, कोरोना से बचाव के लिए विशेष चलन टीकाकरण अभियान की शुरुआत की गई है। स्वास्थ्य मंत्री ने ट्वीट कर जानकारी दी है कि राज्य के अंतिम गांव के अंतिम व्यक्ति को टीका देना सरकार का लक्ष्य है और इस दिशा में कदम उठाया जा रहा है। कोरोना के खिलाफ जंग में ये विशेष चलन टीकाकरण अभियान मील का पत्थर साबित होगा। पांच पुलिसकर्मियों की हत्या में शामिल एक लाख का इनामी माओवादी गिरफ्तार। गुमला पुलिस ने गुरुवार की देर रात चैनपुर थाना क्षेत्र के कटकाही घोरहटी से एक लाख के इनामी हार्डकोर माओवादी नक्सली माधव भगत को गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, माधव ने नृशंस तरीके से चैनपुर में दो हज़ार तेरह में पांच पुलिसकर्मियों की हत्या कर दी थी। चैनपुर थाना पुलिस को वर्ष दो हज़ार तेरह से हत्या, आर्म्स एक्ट, विस्फोटक पदार्थ अधिनियम व धमकी देने के मामले में इस कुख्यात नक्सली की तलाश थी। जेपीएससी लेखा पदाधिकारी पीटी का रिजल्ट जारी। झारखंड लोक सेवा आयोग ने सहायक लोक अभियोजक मुख्य परीक्षा तथा लेखा पदाधिकारी नियुक्ति प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम शुक्रवार को जारी कर दिया है। बता दें, सहायक लोक अभियोजक मुख्य परीक्षा में कुल एक सौ चौरानवे अभ्यर्थी साक्षात्कार के लिए सफल घोषित किए गए हैं। इनमें एक सौ सत्तावन अभ्यर्थी अनारक्षित, आठ अभ्यर्थी एससी, तेरह एसटी, दस ओबीसी।
ध्वस्त हो गया करोड़ों का पुल, सीएम हेमंत ने दिया जांच का आदेश। रांची के तमाड़ में कांची नदी पर बने पुल के ध्वस्त होने के कारणों की जांच होगी। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस बाबत आदेश दिया है। उधर ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने भी उच्च स्तरीय समिति का गठन कर दोषी पदाधिकारियों और संवेदक के विरुद्ध जांच का निर्देश दिया है। बता दें कि चक्रवात यास के कारण हुए भीषण बारिश की वजह से कांची नदी पर पुल गुरुवार को ध्वस्त हो गया था। वर्ष 2018 में बने इस पुल का निर्माण करीब आठ करोड़ की लागत से किया गया था। कोरोना संक्रमितों के अंतिम संस्कार में परिजनों को करें शामिल। कोरोना संक्रमित शवों का अंतिम संस्कार धर्म और रीति रिवाज के तहत समुचित ढंग से कराने की मांग को लेकर Jharkhand High court में जनहित याचिका दाखिल की गई है। बता दें, जमशेदपुर के तितवंतो देवी महिला कल्याण संस्था की ओर से अधिवक्ता अपराजिता भारद्वाज ने उक्त याचिका हाई कोर्ट में दाखिल की है। उन्होंने बताया कि याचिका में आरोप लगाया गया है कि जमशेदपुर में कोरोना संक्रमित शवों का उनके परिजनों को धार्मिक रीति रिवाज के अनुसार समुचित ढंग से अंतिम संस्कार नहीं करने दिया जा रहा है। युवतियों में माहवारी स्वच्छता को बढ़ावा देने के लिए चुप्पी तोड़ो अभियान। युवतियों में माहवारी स्वच्छता को बढ़ावा देने के उद्देश्य से शुक्रवार को राज्य में चुप्पी तोड़ो स्वस्थ रहो अभियान का शुभारंभ किया गया। पेयजल मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने ऑनलाइन इस अभियान का शुभारंभ करते हुए बताया कि माहवारी स्वच्छता पर आधारित राज्य स्तरीय चुप्पी तोड़ो स्वस्थ रहो अभियान पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के प्रयास से सभी विद्यालयों, आंगनबाड़ी केंद्रों, पंचायत भवनों और स्वास्थ्य केंद्रों में आयोजित किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि स्वास्थ्य विभाग द्वारा स्वास्थ्य केंद्रों के माध्यम से सैनिटरी नैपकिन के वितरण का कार्य किया जा रहा है। झारखंड के गांवों में न के बराबर कोरोना। गांवों में कोरोना संक्रमण की पहचान तथा इससे निपटने को लेकर शुरू किए गए स्वास्थ्य सर्वे अभियान से स्वास्थ्य विभाग के पदाधिकारी उत्साहित हैं। बता दें, अभी तक चलाए गए अभियान में जो बातें सामने आई है उनके अनुसार गांवों में उतना संक्रमण नहीं है जितने की संभावना व्यक्त की जा रही थी। बता दें, राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान झारखंड के राज्य नोडल पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने शुक्रवार को बताया कि अब तक राज्य के नौ जिलों के गांवों में ही कोरोना संक्रमण के अधिसंख्य मामले सामने आए। अन्य कई जिलों में तो नग्न या शून्य संक्रमण मिला है। झारखंड में छः सौ सतासी नए केस मिले हैं। झारखंड में उन्नीस मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या उनचास सौ छियालीस है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या ग्यारह हज़ार सात सौ बयासी है। भारत में एक लाख पैंसठ हज़ार एक सौ छियासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या तीन लाख बाईस हज़ार तीन सौ चौरासी है। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या बाईस लाख चौदह हज़ार नौ सौ इक्यासी है। भारत में दो लाख तिहत्तर हज़ार आठ सौ छः मरीज स्वस्थ हुए। वहीं झारखंड में भी उन्नीस सौ बयासी मरीज स्वस्थ हुए हैं।
झारखंड में छह सौ सतासी नए केस मिले हैं, जो बोकारो से सैंतीस, चतरा बीस, देवघर तीस, धनबाद अड़सठ, दुमका पाँच, पूर्वी सिंहभूम निन्यानवे, गढ़वा पाँच, गिरिडीह छियालीस, गोड्डा ग्यारह, गुमला छियालीस, हजारीबाग अड़तीस, जामताड़ा बारह, खूंटी पाँच, कोडरमा तीस, लातेहार चौबीस, लोहरदगा सोलह, पाकुड़ एक, पलामू चौवालीस, रामगढ़ बारह, रांची तिरासी, साहेबगंज चार, सरायकेला पच्चीस, सिमडेगा उनतीस, पश्चिमी सिंहभूम से चौदह मरीज मिले हैं। झारखंड में उन्नीस सौ बयासी मरीज स्वस्थ हुए हैं, जो बोकारो से एक सौ सत्तावन, चतरा से एक सौ छः, देवघर दस, धनबाद एक सौ सैंतीस, दुमका तेईस, पूर्वी सिंहभूम एक सौ छियानवे, गढ़वा छत्तीस, गिरिडीह पचपन, गोड्डा जीरो, गुमला चौरानवे, हजारीबाग छियासी, जामताड़ा पच्चीस, खूंटी उनचालीस, कोडरमा उनसठ, लातेहार अठहत्तर, लोहरदगा उनसठ, पाकुड़ बारह, पलामू उनासी, रामगढ़ दो सौ पचपन, रांची तीन सौ तीन, साहेबगंज बारह, सरायकेला चौवन, सिमडेगा अड़सठ, पश्चिमी सिंहभूम से उनचालीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में बारह सौ अट्ठाईस स्कूलों में स्मार्ट क्लास को मंजूरी। झारखंड की शिक्षा के लिए केंद्र सरकार ने उन्नीस सौ बयालीस करोड़ रुपए की स्वीकृति दी है। शुक्रवार को प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड की ऑनलाइन बैठक में इसे मंजूरी मिली। राज्य सरकार की ओर से वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए बत्तीस सौ इकतालीस करोड़ का प्रस्ताव रखा गया था। पूरे प्रस्ताव पर मंजूरी नहीं मिल सकी। बता दें, केंद्र सरकार ने वित्तीय वर्ष 2020-21 का बकाया 212 करोड़ रुपए अलग से देने पर भी सहमति जताई। केंद्र सरकार की ओर से एक हज़ार नए आईसीटी लैब और बारह सौ अट्ठाईस स्कूलों में बनने वाले स्मार्ट क्लास को मंजूरी नहीं मिल सकी। बता दें, केंद्र ने स्पष्ट कहा कि पिछले वित्तीय वर्ष 2020-21 में जितने भी आईसीटी लैब और स्मार्ट क्लास को स्वीकृति दी गई थी, पहले उसे तैयार किया जाए। झारखंड में सड़कों और पुलों के लिए केंद्र सरकार की ओर से छत्तीस सौ पचास करोड़ मंजूर। मुख्यमंत्री के प्रयास से झारखंड को सड़क निर्माण के लिए केंद्र सरकार से एक बड़ी सौगात मिली है। बता दें, केंद्र सरकार ने वार्षिक प्लान के अंतर्गत झारखंड के लिए छत्तीस सौ पचास करोड़ रुपए की योजनाओं को मंजूरी दे दी है। इस संबंध में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग की ओर से झारखंड सरकार को अवगत करा दिया गया है। पिछले वर्ष केंद्र ने वार्षिक प्लान के अंतर्गत ग्यारह सौ बीस करोड़ रुपए मंजूर किए थे, यानी इस पर पिछली बार से करीब साढ़े तीन गुना अधिक राशि वार्षिक प्लान के तहत मंजूर की गई है। ब्लैक फंगस के आठ मरीज स्वस्थ, एक और की मौत। ब्लैक फंगस के संक्रमण का प्रसार लगातार बढ़ता जा रहा है। बता दें, पिछले 24 घंटे में ब्लैक फंगस के चार नए मरीज मिले हैं, जबकि एक मरीज की मौत भी हुई है। वहीं शुक्रवार को आठ मरीज स्वस्थ हुए, जिन्हें अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया। बता दें, स्वस्थ होने वाले मरीज में रांची के पाँच, पूर्वी सिंहभूम के एक, पलामू के एक, रामगढ़ के एक मरीज हैं। अब तक की बात करें तो राज्य में सड़सठ मरीजों की पहचान हुई है।
रिम्स में सीटी स्कैन नहीं खरीदना जनता के स्वास्थ्य से खिलवाड़, बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता एवं पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा कि राज्य के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में सीटी स्कैन मशीन का अभाव है। मरीजों को प्राइवेट में जांच करानी पड़ती है, जो काफ़ी महंगा है। गरीब जनता सरकार की नाकामियों को भुगतने को विवश है। सरकार राज्य की स्वास्थ्य सेवाओं के प्रति कितनी लापरवाह है, इसका यह प्रमाण है। ऐसे गंभीर विषय को टेंडर प्रक्रिया में उलझाए रखना सरकार की नीति और नीयत में खोट को बताता है। झारखंड के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा है कि कोरोना संक्रमण काल की विपरीत परिस्थितियों के मद्देनजर केंद्र सरकार की ओर से एफआरबीएम एक्ट के तहत राजकोषीय घाटे को शर्तों के साथ पाँच प्रतिशत के अंदर रखने की जो छूट दी गई है, उसे निष्प्रभावी कर दिया जाए। उरांव शुक्रवार को केंद्रीय वित्त मंत्री डॉक्टर निर्मला सीतारमन की अध्यक्षता में आयोजित वर्चुअल बैठक में झारखंड सरकार की ओर से अपनी बात रख रहे थे। उन्होंने कहा कि संक्रमण काल में केंद्र सरकार की ओर से एफआरबीएम एक्ट के छूट जरूर प्रदान की गई, लेकिन इस दौरान शर्तों के साथ छूट उचित नहीं है। बैठक में डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कई बिंदुओं की ओर से केंद्र सरकार का ध्यान आकृष्ट कराया गया। अनिमिया मुक्त में गुमला जिला अव्वल। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा अनिमिया मुक्त भारत कार्यक्रम से संबंधित वर्ष 2020-21 का वार्षिक स्कोर कार्ड एवं जिलों के प्रदर्शन का रैंकिंग घोषित किया गया है। बता दें, इस रैंकिंग में झारखंड राज्य पूरे भारत में चौदहवें स्थान पर है, जबकि राज्य स्तरीय प्रदर्शन में गुमला जिला प्रथम स्थान पर है। उल्लेखनीय है कि कोविड नाइन्टीन के संभावित तीसरे लहर में बच्चों के प्रभावित होने की संभावना है। बच्चों में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए सामुदायिक स्तर पर आईएफए ने विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए हैं। झारखंड के पांच आईएएस अफसर की ट्रांसफर। झारखंड के पांच आईएएस अफसर की शुक्रवार को ट्रांसफर पोस्टिंग हुई। बता दें, इसमें कोल्हान कमिश्नर मनीष रंजन को ग्रामीण विकास विभाग का सचिव बनाया गया। वहीं ग्रामीण विकास विभाग के सचिव आराधना पटनायक को वाणिज्य कर विभाग के सचिव बनाया गया है। इसके अलावा पशुपालन डायरेक्टर नैन्सी सहाय को जेएसएलपीएस का सीईओ बनाया गया है। इस संबंध में कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग ने अधिसूचना जारी कर दी है। रांची में पांच बाइक चोर गिरफ्तार। ग्रामीण क्षेत्रों के हॉट बाजार में मोटरसाइकिल चोरी की घटनाओं पर रोकने के लिए रांची पुलिस ने जब संगठित रूप से छापेमारी अभियान चलाया तो एक बड़े चोर गिरोह का खुलासा हुआ। इस गिरोह के सरगना सहित पांच आरोपित गिरफ्तार किए गए, जिनकी निशानदेही पर बारह मोटरसाइकिलें भी जब्त की गई। बता दें, पूछताछ में पता चला है कि यह गिरोह चोरी की मोटरसाइकिल का इंजन व चेचिस नंबर बदलकर सीमावर्ती जिलों के सुदूरवर्ती गांवों में औने पौने दाम पर बेच देते थे। धन्यवाद।